नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त गौरव और आप लोगों का स्वागत है KV GuruJi YouTube channel पर। english vocab की जो सीरीज हम लोगों ने स्टार्ट की थी, आज उसी सीरीज का नेक्स्ट पार्ट आप लोगों के सामने है। इस वीडियो में हम लोग 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स और उनके कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स की प्रैक्टिस करेंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करिए, साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल KV GuruJi को सब्सक्राइब करिए। आप हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Telegram चैनल पे आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ भी मिल जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास का पहला वर्ड है स्लिप शॉर्ट। स्लिप शॉर्ट वर्ड का मतलब होता है अपने काम में अस्त व्यस्त। यहाँ पर चार ऑप्शन है हम लोगों के पास और स्लिप शॉर्ट वर्ड का एग्जैक्ट सिनोनिम बताना है हम लोगों को। पहला ऑप्शन है वल्गर। वल्गर वर्ड का मतलब होता है अश्लील। केयरलेस का मतलब होता है लापरवाह या अस्त व्यस्त। कॉमन प्लेस का मतलब होता है साधारण। और रिटेलियरी वर्ड का मतलब होता है, रिटेलिएटरी वर्ड का मतलब होता है बदले की भावना से भरा। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन बी केयरलेस करेक्ट हो जाएगा। स्लिप शॉर्ट वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Unsystematic, negligent, lax, slack, slovenly, ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं स्लिप शॉर्ट वर्ड के। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों के पास रेपेसियस। रेपेसियस वर्ड का मतलब होता है लालची। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है। एक्सेसिव वर्ड का मतलब होता है बहुत अधिक। इनोकुअस वर्ड का मतलब होता है हानि रहित, ये वर्ड प्रीवियस क्लास में भी आ चुका है, इनोकुअस। इंसोलेंट वर्ड का मतलब होता है उद्दंड और ग्रीडी वर्ड का मतलब होता है लालची। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन डी ग्रीडी करेक्ट हो जाएगा। रेपेसियस वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। ग्रेस्पिंग, एवारिसियस, कॉवेटस, वरसियस, इनसेटिएबल, ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं रेपेसियस वर्ड के। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों के पास नेल। नेल वर्ड का मतलब होता है घंटे की आवाज़। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है, blow, ring, knell, yell. Yell word का मतलब होता है चिल्लाना या चीखना। नेल वर्ड का मतलब होता है झुकना और रिंग वर्ड का मतलब होता है घंटे की आवाज़। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन बी रिंग करेक्ट हो जाएगा। नेल वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए, स्ट्रोक, टोल, क्लैंगर, क्लैंग, ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं नेल वर्ड के। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों के पास एब्ज्योर। एब्ज्योर वर्ड का मतलब होता है त्याग देना। यहाँ पर चार ऑप्शन है हम लोगों के पास, पहला ऑप्शन है लोथ। लोथ वर्ड का मतलब होता है घृणा करना। इरिटेट वर्ड का मतलब होता है गुस्सा दिलाना। रिनाउंस वर्ड का मतलब होता है त्याग देना और कर्स वर्ड का मतलब होता है अभिशाप। तो यहाँ पर हम लोग का ऑप्शन सी रिनाउंस करेक्ट हो जाएगा। एब्जॉर्ब वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Relinquish, reject, forswear, abandon, disclaim, forsake. ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं एब्जॉर्ब वर्ड के। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों के पास ऑब्स्ट्रपस। ऑब्स्ट्रपस वर्ड के मतलब होता है उपद्रवी। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है। लेजी वर्ड का मतलब होता है आलसी, ऑकवर्ड वर्ड का मतलब होता है बेढंगा, सलन वर्ड का मतलब होता है खिन्न या नाराज और अनरूली वर्ड का मतलब होता है उपद्रवी। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन डी अनरूली करेक्ट हो जाएगा। ऑब्स्ट्रपरस वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Disorderly, rowdy, disruptive, undisciplined, truculent, uncontrolled. ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं ऑब्स्ट्रपरस वर्ड के। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का एक्सट्रिकेट। एक्सट्रिकेट वर्ड का मतलब होता है किसी स्थिति से मुक्त करना। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है। टाई वर्ड का मतलब होता है गांठ, कॉम्प्लिकेट वर्ड का मतलब होता है जटिल, पुल वर्ड का मतलब होता है खींचना और फ्री वर्ड का मतलब होता है मुक्त करना। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन डी फ्री करेक्ट हो जाएगा। एक्सट्रिकेट वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Extract, release, remove, withdraw, detach, disengage, liberate, rescue, unloose. ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं एक्सट्रिकेट वर्ड के। और ये आज की क्लास के जितने भी वर्ड हैं ये ssc cgl 2013 के एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, इसीलिए ये वर्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एसएससी के फ्यूचर एग्जाम्स के लिए। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है क्रेडिबल। क्रेडिबल वर्ड का मतलब होता है जिस पर आसानी से विश्वास किया जा सके, यानी विश्वास करने लायक। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है। सीरियस वर्ड का मतलब होता है गंभीर, बिलीवेबल वर्ड का मतलब होता है जिस पर विश्वास किया जा सके, वर्दी वर्ड का मतलब होता है मूल्यवान या गुणवान और चार्मिंग वर्ड का मतलब होता है आकर्षक। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन बी बिलीवेबल करेक्ट हो जाएगा। क्रेडिबल वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Plausible, reasonable, reliable, feasible, tenable, dependable. ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं क्रेडिबल वर्ड के। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है लाउड। लाउड वर्ड का मतलब होता है प्रशंसा करना। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है और लाउड वर्ड का हम लोगों को एग्जैक्ट सिनोनिम बताना है। लाफ वर्ड का मतलब होता है हंसना, साउट वर्ड का मतलब होता है चिल्लाना, प्रेस वर्ड का मतलब होता है प्रशंसा करना और एक्सटोल्ड वर्ड का मतलब होता है गुणगान। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन सी प्रेस करेक्ट हो जाएगा।
लाउड वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लेते हैं। एक्सटोल, एक्सटोल वर्ड ये कल की क्लास में आ चुका है। Acclaim, admire, glorify, adore, exalt, cheer, ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं लाउड वर्ड के। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है सेलेसिटी। सेलेसिटी वर्ड का मतलब होता है अश्लीलता। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है। ब्लिस वर्ड का मतलब होता है खुशी, डिप्रेशन वर्ड का मतलब होता है निराशा या अवसाद, इंडिसेंसी, इंडिसेंसी वर्ड का मतलब होता है अश्लीलता और करप्ट वर्ड का मतलब होता है भ्रष्ट। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन सी इंडिसेंसी करेक्ट हो जाएगा। सेलेसिटी वर्ड के दो इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं, प्रोफेनिटी और वल्गैरिटी। ये दो इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं सेलेसिटी वर्ड के। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कमेंसरेट। कमेंसरेट वर्ड का मतलब होता है आनुपातिक। यहाँ पर हम लोगों के पास चार ऑप्शन है। रेशनल वर्ड का मतलब होता है तार्किक, अप्रॉक्सीमेट वर्ड का मतलब होता है नज़दीक, अकाउंटेबल वर्ड का मतलब होता है जवाबदेह और प्रोपोर्शनेट वर्ड का मतलब होता है अनुपातिक। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन डी प्रोपोर्शनेट करेक्ट हो जाएगा। कमेंसरेट वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। इक्विवेलेंट, कॉरेस्पॉन्डेंट, कंपेरेबल, इक्वल, ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं कमेंसरेट वर्ड के। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं आज की क्लास का। ये नेक्स्ट वर्ड है टायरेड। टायरेड वर्ड का मतलब होता है किसी की आलोचना। यहाँ पर हम लोग के पास चार ऑप्शन है और टायरेड वर्ड का एग्जैक्ट सिनोनिम बताना है। पहला ऑप्शन है डिनंसिएशन। डिनंसिएशन वर्ड का मतलब होता है आलोचना। दूसरा वर्ड है यूलॉजी। यूलॉजी वर्ड का मतलब होता है प्रशंसा। डिस्क्रेडिट वर्ड का मतलब होता है बदनामी। स्पीच वर्ड का मतलब होता है भाषण। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन ए डिनंसिएशन करेक्ट हो जाएगा। टायरेड वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है, एसएससी के एग्जाम्स में पूछा जा चुका है लगभग चार से पाँच बार। टायरेड वर्ड के कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स देख लीजिए। Diatribe, rant, attack, reviling, invective, polemic, criticism, reprimand, rebuke, reproof, ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं टायरेड वर्ड के। नेक्स्ट वर्ड है विसिसिट्यूड। विसिसिट्यूड वर्ड का मतलब होता है जीवन के उतार चढ़ाव। यहाँ पर चार ऑप्शन है हम लोगों के पास। सौरो वर्ड का मतलब होता है दुख, मिसफॉर्च्यून वर्ड का मतलब होता है मिसफॉर्च्यून वर्ड का मतलब होता है दुर्भाग्य, चेंज वर्ड का मतलब होता है बदलाव या उतार चढ़ाव और सरप्राइज वर्ड का मतलब होता है आश्चर्य। तो यहाँ पर हम लोग का ऑप्शन सी चेंज करेक्ट हो जाएगा। विसिसिट्यूड वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Alteration, transformation, transition, modification, shift, reversal, turn, ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं विसिसिट्यूड वर्ड के।
नेक्स्ट वर्ड है सरकमस्क्राइब्ड। सरकमस्क्राइब्ड वर्ड का मतलब होता है किसी को सीमित करना। यहाँ पर हम लोग के पास चार ऑप्शन है। लिमिटेड वर्ड का मतलब होता है सीमित, इंटेंजल्ड वर्ड का मतलब होता है जाल में फंसा लेना, डिस्ट्रॉयड वर्ड का मतलब होता है विनाश करना, इरोडेड वर्ड का मतलब होता है किसी को मिटा देना। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन ए लिमिटेड करेक्ट हो जाएगा। सरकमस्क्राइब्ड वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Restrict, confine, bound, restrain, control, ये कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं सरकमस्क्राइब्ड वर्ड के। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है गार्निश। गार्निश वर्ड का मतलब होता है सजाना। यहाँ पर चार ऑप्शन है हम लोगों के पास। ऑनर वर्ड का मतलब होता है सम्मान, रिस्पेक्ट वर्ड का मतलब होता है सम्मान, ओबे वर्ड का मतलब होता है किसी की आज्ञा का पालन करना या आदर करना, और एडॉर्न वर्ड का मतलब होता है सजाना। तो यहाँ पर हम लोगों का ऑप्शन डी एडॉर्न करेक्ट हो जाएगा। गार्निश वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Decorate, ornament, enhance, embellish, dress, ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं गार्निश वर्ड के। चलिए आज की क्लास का लास्ट वर्ड देखते हैं। लास्ट वर्ड है ओडियस। ओडियस वर्ड का मतलब होता है घृणात्मक। यहाँ पर हम लोग के पास चार ऑप्शन है। हेटफुल वर्ड का मतलब होता है घृणा से भरा या घृणात्मक, रोटन वर्ड का मतलब होता है सड़ा हुआ, फेमस वर्ड का मतलब होता है प्रसिद्ध, और सिक वर्ड का मतलब होता है बीमार। तो यहाँ पर हम लोग का ऑप्शन ए हेटफुल करेक्ट हो जाएगा। ओडियस वर्ड के कुछ सिनोनिम्स देख लीजिए। Revolting, repulsive, repugnant, vile, offensive, abhorrent, detestable, despicable, ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं ऑडियस वर्ड के। ये आज की क्लास के जितने भी वर्ड हैं ये ssc cgl 2013 के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसीलिए ये वर्ड एसएससी के अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और आप लोग हमारे साथ इस सीरीज में बने रहिए। ये क्लास आपको डेली मिलती रहेगी और डेली क्लास में हम लोग 15 वर्ड्स और उनके कुछ इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स की प्रैक्टिस करते रहेंगे।